स्टूडेंट तो आज मैं अपना चैप्टर आगे कंटिन्यू रखती हूँ। तो देखिए आपने मैंने कल ये पढ़ा दिया था आपको इवोपरेशन कॉजिंग कूलिंग जो इवोपरेशन के कारण होते हैं कूलिंग के, उसके बारे में हम बता दिया था। तो ये बता दिया था वाटर ड्रॉपलेट्स होती है, जो आइस होता है कोल्ड वाटर होता है, उसके बाहर सरफेस पे इकट्ठी हो जाती है, उसके बारे में बता दिया था। Perspiration keeps our body cool जो अपना पसीना होता है वो क्या करता है हमारा, वो कूल रखता है, ठंडा रख ठंडा रखता है हमारी बॉडी को। तो वो भी किसके कारण हो रहा है? इवोपरेशन के कारण है, वो किसको कूलिंग करने की। Wet cloth make us feel cool जो वेट क्लोथ होते हैं, जो गीले कपड़े होते हैं, भीगे होते हैं पानी में, वो क्या करते हैं, हमारी बॉडी को कूल रखते हैं मतलब ठंडा रखते हैं। तो देखिए कैसे wet cloth absorb heat from over body जो वेट क्लोथ होते हैं, जो भीगे हुए कपड़े होते हैं, वो क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं हीट को, ऊष्मा को ओवर बॉडी मतलब हमारे शरीर से। ऐसे रिजल्ट वी फील कूल तो इस रिजल्ट के थ्रू हमको क्या महसूस होता है, कूल महसूस होता है, ठंडा। ठीक है, तो आगे देखिए प्लाज्मा। ठीक है, the fourth state of matter is called plasma. जो फोर्थ स्टेट होती है मैटर्स की, वो क्या कहलाती है, प्लाज्मा कहलाती है। There is far more more matter in plasma state. जो ये क्या आते हैं अब तक की जो मैटर की स्टेट होती है, अगली स्टेट होती है, प्लाज्मा स्टेट बोलते हैं। Then in the other three state solid, liquid and gas taken together in the universe. अब ये सॉलिड और लिक्विड और जो गैस स्टेट होती है वो क्या करती है, साथ साथ चलती है। अपना पानी देख लो, हम उसको क्या ठंडा कर सकते हैं, उसको लिक्विड में भी ला सकते हैं, उसको गैस में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये साथ साथ चलती है इन यूनिवर्स, मतलब पूरे ब्रह्मांड में। Plasma can occur when matter is heated to very high temperature. Plasma कब होता है, प्लाज्मा स्टेट कब आती है, जब किसी मैटर को हीटेड मतलब बहुत ज़्यादा हीट दी जाती है हाई टेम्परेचर, तो वो किस पे वो कन्वर्ट हो जाती है, प्लाज्मा स्टेट पे कन्वर्ट हो जाती है। At such high temperature one or more electrons are freed from the attraction. जो इसके हाई टेम्परेचर दिया जाएगा किसी मैटर को तो प्लाज्मा स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसके थ्रू क्या रहेगा, वन और मोर इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आर फ्रीड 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 मतलब फ्रीड होंगे, मुक्त होंगे from the attraction of the nucleus, मतलब न्यूक्लियस के अट्रैक्शन होगा ना, तो जैसे कि न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं तो उसके अट्रैक्शन के थ्रू क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स फ्री होंगे। The matters in plasma stage is a collection of free highly energetic and highly excited. जो मैटर होते हैं वो प्लाज्मा स्टेज की कलेक्शन किया जाता है, फ्रीली हाईली एनर्जेटिक मतलब बहुत सारी एनर्जी होती है उसमें, और highly excited electrically change particle, तो मतलब हाईली एक्साइटेड होंगे और इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिकली चेंज पार्टिकल, जो इलेक्ट्रिकली होता है ना, मतलब कि इलेक्ट्रिकली थ्रू पार्टिकल्स को में चेंज हो जाएंगे, जिसमें इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उसके और पार्टिकल्स में चेंज हो जाएंगे। The negativity charges electrons and the positive charge ions. जो नेगेटिव चार्ज होता है, जैसे माइनस का चार्ज होता है, वो किसको करता है डिनोट, इलेक्ट्रॉन को, ठीक है। और जो पॉजिटिवली चार्ज होता है मतलब प्लस चार्ज होता है, वो किसको डिनोट करेगा, आयंस को, ठीक है।
आयंस को। ये ध्यान रखना, ये पॉजिटिविटी और ये negativity charge. Such an ion ionized gas with equal number of positive and negative charges is called plasma. अब जो आयनिक जो गैस होती है, अब देखो किसको हाई टेम्परेचर पर वो करेंगे, हीट देंगे तो क्या होगा मैटर को, तो वो गैस में चेंज होगा ना, कन्वर्ट होगा, लेकिन तो उसमें क्या निकलेंगे, फ्री होंगे, आयन निकलेंगे, जैसे इलेक्ट्रॉन आयन निकलेगा या उसमें इलेक्ट्रॉन आयन निकलेंगे ना, तो ये पॉजिटिव होंगे नेगेटिव होंगे, तो वो क्या कहलाएगी, वो स्टेज क्या कहलाएगी, प्लाज्मा स्टेज कहलाएगी, ठीक है। आगे देखिए बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, जो आइंस्टीन थे ना, जो जिस साइंटिस्ट थे, थे ना, उन्होंने उसने क्या बताया, in 1920 Indian physicist Satyendra Nath Bose had done some calculation of the fifth state of matter matter. जो उसने इन 1920 में इंडियन फिजिस्टिस्ट, मतलब इंडियन के जो फिजिस्टिस्ट थे ना, उन्होंने सत्येंद्र नाथ बोस, उन्होंने क्या बताया, कैलकुलेशन किया फिफ्थ स्टेज ऑफ मैटर की, पांचवी स्टेज ऑफ मैटर की, उसको डिस्कवर किया, उसको बताया। Based on this calculation Albert Einstein predicted a new state of matter. तो इसको बेस्ड कलेक्शन किया ना जो उसने सत्यनाथ बोस ने, उसको कलेक्शन के थ्रू जो आइंस्टीन थे, एल्बर्ट आइंस्टीन थे ना, सबसे वो साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया, प्रेडिक्टेड किया एक नई मैटर, मतलब एक नई मैटर का विकास किया, सॉरी एक नई स्टेट का विकास किया। और वो कौन सी स्टेट थी, प्लाज्मा स्टेट थी। Called the base Bose Einstein condensate. और ये क्या कहलाती थी थ्योरी, Bose Einstein condensate. In 2001 Cornell Wolfgang Ketterle and Carl E Wieman of USA share the Nobel Prize in. अब देखो इनको ये एक ये कोई साइंटिस्ट है, इनको क्या मिला था, इस थ्योरी के लिए नोबेल प्राइज दिया गया था। तो देखिए आगे देखिए physics of Bose Einstein condensate, और जो नोबेल प्राइज दिया गया था ना उसको वो बोस आइंस्टीन कंडेंसेट थ्योरी में, तो उन साइंटिस्ट को दिया गया था। The Bose Einstein condensate is formed when a gas having very low density. इसमें क्या बताया गया था, जब गैस की क्या होगी, लो डेंसिटी होगी ऑफ द ऑर्डर, किस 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 पर, one by hundred minus one by thousand of the density of normal, मतलब इसमें नॉर्मल एयर में उसकी डेंसिटी क्या होगी, लो होगी। Is cooler to super temperature, और तो क्या होगा, उसको ठंडा करने के लिए क्या बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की आवश्यकता होगी। तो आगे देखिए ग्लोसरी, मतलब कुछ आपको शब्दकोश दे रखे हैं, कुछ थ्योरी दे रखे हैं। तो आपका ये लेसन बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है अब। तो देखिए boiling the transition Of a substance from the liquid to the gas phase taking place at a single temperature in pure substance and over a range of temperature in mixed mixture. Boiling मतलब किसी चीज़ को गर्म करना, उसको बॉयल मतलब उबालना, ठीक है, बॉइल्ड उसको बोलते हैं। और बॉइलिंग मतलब उसको लगातार टेम्परेचर दे देना, ठीक है, वो भी क्या हाई हीट करना उसको। अब देखिए ट्रांजिशन ऑफ सब्सटेंस, किसी सब्सटेंस का ट्रांजिशन करना मतलब किसको लिक्विड से गैस में चेंज करने को, लिक्विड टू द गैस, किसमें, लिक्विड से गैस में चेंज करना, taking place at a single temperature, मतलब कि एक एक, एक टेम्परेचर पे रख के उसको लगातार देना चाहिए, मतलब कंटिन्यू जब उसको टेम्परेचर में सॉरी इसको हीट दिया जाएगी तो क्या हो जाएगा, गैस लिक्विड से गैस में चेंज हो जाएगी। Pure substance over a range of temperature in mixture, ठीक है। अब हो गया बॉइलिंग पॉइंट। बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, the temperature at which the transition from the liquid to the gas phase occur in a pure substance at fix pressure. मतलब कि तो पॉइंट क्या होगा, मतलब बॉइलिंग पॉइंट तो इस वो कहलाएगा जब उसको फिक्स प्रेशर में दिया जाएगा, एक लगातार दाब में दिया जाएगा, तो कौन सा हो जाएगा टेम्प बॉइलिंग पॉइंट कहलाएगा उसका। मेल्ट, कोई चीज़ का किसी चीज़ का पिघलना, जैसे कि अपन बोलते हैं ना आइसक्रीम मेल्ट होती है ना, तो उसका जो मेल्टिंग मेल्ट कैसे होती है उसको क्या होता है, to change solid to liquid. अब वो सॉलिड चीज़ है वो लिक्विड में चेंज हो जाएगी तो मेल्ट होएगी ना, by the application of heat, मतलब किसके थ्रू, हीट के थ्रू उसको हीट मिल रही है तो उसके कारण मेल्ट हो जाएगी। मेल्टिंग, अब मेल्ट होना तो क्या होता है, एक चीज़ का मतलब मेल्ट होगी, मेल्टिंग मतलब लगातार ही मेल्ट हो रही है, ठीक है। अब क्या मैं कहूँ ये मेरी आइसक्रीम मेल्ट हो चुकी है, है ना, तो मतलब पिघल गई, ठीक है। अब मैं कहूँ मेरी आइसक्रीम मेल्टिंग मेल्ट, वो वह आइसक्रीम मेल्टिंग हो रही है, ठीक है, तो मतलब अभी भी वो क्या हो रही है, मेल्ट होती जा रही है, मतलब उसको अभी भी टेम्परेचर मिल रहा है। A change of state of substance वो solid phase to liquid phase, ठीक है, वही चीज़ है, लेकिन अंतर इसमें ये है कि मेल्टिंग मतलब अभी तक लगातार होती हो रही है, वो मेल्ट हो रही है। डिफ्यूजन, डिफ्यूजन क्या होता है, the process by which different substance mix are result of the random motions of their constituted particle. वो प्रोसेस जिसके थ्रू डिफरेंट सब्सटेंस मतलब अलग अलग जो सब्सटेंस होंगे उनको मिक्स करके एक रिजल्ट बनाएगा। डिफ्यूजन क्या होता है, दो तीन चीज़ों को मिक्स करके जो अलग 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 सब्सटेंस है, मान लो कोई लिक्विड है, कोई सो, कुछ लिक्विड स्टेज छोड़ो, कुछ चीज़ है ना, तो उन दोनों को अलग अलग चीज़ को मिक्स करके एक सब्सटेंस बनाया जाता है और ठीक है, वो क्या कहलाते हैं, डिफ्यूजन कहलाता है। इवेपोरेशन, इवेपोरेशन क्या होता है, the change of state of a liquid into a vapour, जो लिक्विड की चेंज हो जाती है वेपर्स में at a temperature below the boiling point, मतलब कि जो उसका टेम्परेचर होगा नीचे से बॉइलिंग पॉइंट मतलब उसको उबाला जाएगा, point of the liquid is evaporation, तो वो क्या कहलाएगा, इवेपोरेशन कहलाएगा। Evaporation occur at the surface of a liquid, कब होता है इवेपोरेशन, जब लिक्विड की सरफेस पर होता है। सब्लिमेशन, सब्लिमेशन क्या होता है, the process of direct conversion of solid into gas.
मतलब ऐसी प्रोसेस जिसके थ्रू सॉलिड सॉलिड होगा, वो किसमें चेंज हो जाएगा? गैस में। और उसमें कौन सी स्टेज नहीं आएगी? लिक्विड स्टेज नहीं आएगी। ठीक है? सॉलिड के बाद लिक्विड आना चाहिए, फिर गैस में चेंज होना चाहिए ना। तो वो कौन सी, वो क्या कहलाएगा? सब्लिमेशन कहलाएगा। डायरेक्ट ही गैस में चेंज हो गया। लेटेंट हीट लेटेंट हीट क्या होती है? हिडन हीट मतलब गुप्त उष्मा बोलते हैं उसको, ठीक है? मतलब छुपी हुई heat. Latent heat of evaporation latent evaporation में कब काम आती है? The amount of heat energy required to change unit of mass liquid into gas at atmospheric pressure at the melting point is called latent heat of evaporation. मतलब कि जो लेट अमाउंट होती है हीट की, है ना, और एनर्जी की रिक्वायर्ड करती है यूनिट मास पर। यूनिट मास मतलब उसके कितना उसमें द्रव्यमान है और उसके लिक्विड से गैस में चेंज होने के लिए एटमोसिक एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर और द मेल्टिंग पॉइंट की वो क्या कहलाती है? हीट ऑफ इवेपोरेशन अब देखिए latent heat of fusion the amount of heat energy required to change unit mass of solid into liquids at atmospheric pressure at its melting point is called latent heat of fusion. जो अमाउंट होती है हीट की और एनर्जी की, वो रिक्वायर्ड करती है चेंज करने में किसको? यूनिट मास ऑफ सॉलिड का इनटू लिक्विड में। सॉलिड का और चेंज करती है लिक्विड में आने के लिए उसका यूनिट मास को, वो भी किस पर? एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर। और एट इस मेल्टिंग पॉइंट is called, जिसमें जो सॉलिड चीज होगी वो लिक्विड में चेंज होने होने पर मेल्ट होगी ना, तो वो कौन सा मेल्टिंग पॉइंट क्या कहलाएगा? लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। अब अगर मेराकेप्टन, ये क्या आता है? एक ग्रुप और organosulphur compound compound which are derivative of hydrogen sulphide, it has a disagreeable odour. Example ethyl mercaptan used in LPG to detect leakage of gas. LPG gas को बोलते हैं लिक्विड पेट्रोलियम गैस, ठीक है, जो कहाँ यूज होती है? सिलेंडरों में यूज होती है। हमारे जो सिलेंडर होते हैं ना, गैस सिलेंडर, उसमें यूज होती है ये, ठीक है। आगे देखिए ब्राउनियन मोशन, जो ये क्या होता है? The zig zag motion of the small particle suspended in a liquid is called Brownian motion, ठीक है। जो जिग जैग मोशन होगा, ठीक है, जिग जैग मतलब ऐसे ऐसे तरीके से उसको जिग जैग बोलते हैं, वो मोशन होगा जिसके थ्रू स्मॉल पार्टिकल सस्पेंडेड, और जो छोटे पार्टिकल होंगे लिक्विड, वो क्या कराएँगे? Liquid is called Brownian motion. Fragrance क्या कराएगी? प्लेसेंट स्मेल, मतलब फ्रेगनेंस मतलब कि किसी चीज़ की बहुत ही अट्रैक्टिव स्मेल आना, ठीक है, उसको फ्रेगनेंस बोलेंगे। अगर और हम बोलेंगे कि, कि उसकी खुशबू, किसी चीज़ की खुशबू, हम सेंट की खुशबू बोलते हैं या परफ्यूम वर्फ्यूम की खुशबू बोलते हैं ना, उसको क्या बोलते हैं? फ्रेगनेंस बोलेंगे। और जो एक होती है ना, जो हमको अच्छी नहीं लगती वो स्मेल, उसको हम बोलेंगे ये स्मेल, उसको फ्रेगनेंस नहीं बोलेंगे। जो हमारी हमारी नोज़ को अच्छी नहीं लगती हो तो वो स्मेल, गंदी स्मेल को हम स्मेल बोलेंगे, और जो अच्छी लगती हो ना प्लेसेंट, मतलब हमें प्रसन्न करती हो, उस स्मेल को हम फ्रेगनेंस बोलेंगे। जैसे परफ्यूम हो गया, फ्लावर की स्मेल होगी, एक्सेट्रा आदि और कुछ होगा। अब देखिए समरी ऑफ द चैप्टर, उसको हम कल पढ़ेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। तो कल अपना ये चैप्टर के एडिशनल एक्सरसाइज, एक्सरसाइज भी पढ़ लेंगे, ठीक है। Thank you.